जमसेदपुर में च्छव उत्सब में बिजली जूला लेकर आए कुछ लोगों पर अपराधियों ने हमला बोल दिया उनके साथ मारपीट की गई उन्हें लूट लिया गया च्छव उत्सब में बिजली जूला लाए लोगों से लूग उनके साथ की गई मारपी, नगदी, लैपटॉप, कैमरा च्छीना चार लोगों का किया अपहराध दो लोगों को छोड़ा तरसब सराय केला खरसावा के कुछाई थाना अंतरगत बाईडी फुटबॉल मैदान में बाहुडार रतियात्रा पर दो दिवसिया मेला सहच्छव उत्सब का आयूजन किया गया था इस मेले में धनवाद और जमसेतपुर से उपहार स्टूडियो और छोटा बिजली जूला लेकर मेला आये थे मेला खत्म हो चुका था मेले में गुरवार को सामानों को समेटने का कारे जारी था तभी गुरवार की रात दस वजी करीब साथ से आठ की संख्या में अग्यात अपराधियो ने इस्टूडियो और भिजली जूला के करमचारियों पर हथ्यार से लैस होकर हमला बोल दिया अपराधियों ने पिस्टॉल दिखा कर लाठी डंडे से कर्मचारियों को पीटा अपराधियों ने उन लोगों से अपराधियों ने चोटा बीली जूला के मालेक 47 वर्सिय नरेंद्र गुपता शाह, भरत कुमार साह, रोहित और सुनील साहु का अपहरण भी कर लिया रात के लगबग 12 बजे से एक बजे के बीच अपराधियों ने नरेंद्र गुपता शाह और सुनील साहु कुमार पीट कर गालुडी और बड़ा बांबो सड़क पर छोड़ दिया अपराधियों के चंगुल से बचकर निकले नरेंद्र और सुनील ने बड़ा बांबो पहुँच कर मामले की जान कारीब पुलिस को दी जबकि अपराधियों के चंगुल में फ़से भरत कुमार साह और रोहित का पता नहीं चल पाया कि दोरले पर ले गिया। काई यंज वलता है उसके बाद एक बस्ती पार किया वन दुनरों को क्या भो उसके वह दॉनरों को तो मारा है, वह बस्ता नहीं है सहाब कर दोड़ी, क्या भका है। वहीं लापता लोगों की तलाज पुलिस के खोजी कुट्टों द्वारा कराई जा रही है रात होने के कारण पुलिस को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली है गुनाह के लिए सराय केला से लाला जबी की रिपोर आप हमारे चैनल को यूचूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके लाभा आप ट्यूटर पर भी हमें नियूज इंद्या 17 पर फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक पर आप नियूज इंद्या.nims यूनाहीं पर हमें लाइक कर सकते हैं